रूस में बड़ा आतंकी हमला हुआ है 26-11 जैसा अटैक जिससे रूस की राजधानी मौस को हिल गई है हमला रूस के बाहरी इलाके क्रोस्नो गॉर्क्स शहर में हुआ है यह हमला एक कॉंसर्ट के हॉल में हुआ जहां इसाईयों की बड़ी संख्या मौजूद थी हमले में अभी तक लगभग साच लोगों की मौत की खबर आ रही है संख्या बढ़ भी सकती है इसके साथ 145 के करीब लोग घायल हो गए हैं हमला चार आतंकीों द्वारा किया गया आतंकी हमला इसलिए क्योंकि आतंकवादी संगठन आईएस आईएस ने खुद इसकी जिम्मे अखिल हुए थे और उन्होंने धड़ा धड़ गोली बारी कर दी हमले के बाद पूरे हॉल में अफ्रा तफ्री मच गई मीजा रिपोर्ट्स की माने तो ये आतंकवादी काफी ट्रेंड थी अमेरिका के राश्ट्रीय सुरक्षा परिशत की प्रवक्ता जॉन किर्वी ने ह हमले को भायावह बताते हुए कहा कि तस्वीरे काफी डरावनी हैं उन्होंने पीडितों के परिवार के प्रती समवेदना व्यक्त की है हमले में मारे गए सब ही आमनागरिक थे भारत की बात करें तो भारत और रूस के रिष्टे हमेशा से ही बहतर रहे हैं रूस यूक्रे और क्लियर स्टेटमेंट दिये गए थे इस मौके पर भारत के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने घटना की निंदा करते हुए रूस के साथ समवेदना व्यक्त की है रूस यूक्रेन युद्ध के दौरान भी लगातार भारत रूस के कॉन्टेक्ट में रहा था न्यूक आतंकी हमले को इससे जोड़ कर भी देख रहा है हमले को लेकर ये भी तथ्य सामने आ रहे हैं कि अमेरिका ने ऐसे किसी बड़े हमले के बारे में रूस को आगाह किया था लेकिन रूस ने इसको इतना सीरिसली नहीं लिया हमला काफी चौकाने वाला इसलिए भी है क्योंकि रूस पर अमूमन ऐसे आतंकी हमले होते नहीं हैं दूसरी बात आतंकी संगठन इस कटड़ पंथी आतंकवादी समूह ने एक दौर में दुनिया भर में आतंक मचाया हुआ था इसकी बरबरता के किसे मशूर थे लोगों के सरकाटना मास स्लॉटर मास रेप करने वाला ये रातंकी संगठन साल 2017 तक अपने घुटनों पर आ गया था इसकी 95 फीसदी तक की प्रॉपरिटीज खो दी गई थी अपनी दो बड़ी टेरिटरी मुसूल और रग्गा को भी संगठन ने खो दिया था इसके राइज डाउन फॉल और आईसाई से जुड़े सारे तथ्यों क के बारे में बात एक अलग वीडियो में करेंगे इसमें किताब का जिक्री जिसे मैं यहां सिर्फ नाम लेकर छोड़ रही हूं बात हम इस पे डिटेल में बाद में करेंगे इस किताब का नाम है दे लास्ट गर्ल यह किताब आईसाईस की जगहन्यता का रूप दुन्या के सामने प्रस्तुत करती है इस पर एक डिटेल वीडियो को आगे के लिए छोड़ते हुए रूस की ओर रुख करते हैं यहाँ सबसे बड़ा सवाल यह है कि क्या आइस आइस एक बार फिर से पाव पसार रहा है और अगर ऐसा है तो यह दुनिया भर के लिए एक चेतावनी है र रादेमिर पुतिन की छवी एक स्ट्रॉंग लीडर के रूप में स्थापित है वो काफी एग्रिसिव है अपनी पॉलिसीज को लेकर उदाहरन के जरीए समझे तो बीते समय में जब भी इस तरह के हमले हुए है उसको लेकर स्ट्रिक्ट एक्शन लिया गया है साल 1999 में एक अपार्टमेंट में पांच हमले हुए थे जिसमें दो सो तिरान्ने मौते और एक हजार से ज्यादा लोग घायल हुए थे साल 2002 में मौस्को के डब्रो का थीटर पर अटैक हुआ था 2003 में दो महिलाओं ने खुद पर आत्मगाती हमला किया था जिसमें 215 मौते और कई लोग घायल हुए थे इन्में से जादा तर हमलों में आतंकी संगिठन चेचन्या समूह जिम्मेदार था जिस पर स्ट्रिक्ट एक्शन लिया गया था फिलहाल वे फॉर्वर्ड में यही देखा जा रहा है कि रूस कोई बड़ा कदम जरूर उठाएगा कब और कैसे यह होता है यह देखने वाली बात होगी बहराल इसका इंतजार सबको होगा उमीद है कि हमारे इस वीडियो से आपको काफी इंफर्मेशन मिली होगी वीडियो काम का लगा को इसे लाइक करें शेयर करें और इसे तरह के और भी कॉंटेंट के लिए शब्द साजी के चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूलें फिलहाल के लिए इतना ही बने रही है हमारे साथ बहुत बहुत धन्यवाई